यहां पर एक बच्चा ऑक्सिजन नहीं मिलने पर ए रिक्षा में बेबस मा की गोद में लेटा हुआ था बेबस मा अपने बच्चे को लेकर बिसाड़ा के ऑक्सिजन प्लांट पर पहुँच गई जहां ऑक्सिजन प्लांट के गेट पर मासूम बच्चा घंटो ऑक्सिजन के लिए तरपता रहा जो मामला जिले के अधिकारियों की जानकारी में आया तो उन्हें बच्चे को ऑक्सिजन सिलिंडर देकर उसे चाइल्ड पीजियाई में भरती कराने का अधेश दिया देखिये क्या हुआ जब मौके पर अधिकारी पहुंचते हैं मैं शिवां गया है और मैं विशाड़े से हूँ मैं चार चार से अपर बच्चे का इलाज करवाड़ी थी बैद से तो घर के आइसुलेशन था यह इसकी अपिजिएम सुन रहे है ना सीमो साब सुन रहे है मैं तीन-चार दिन से परेश आनूना मैं सोईना बच्चे सोया आ अब कोई दिक्कत है कोई बच्चे का अच्छा ट्रीटमेंट होना चाहिए यह सरके आदेश है और उसको अब निश्चंत रहे हैं आपको बढ़िया सा बढ़िया चुट्मेंट मिलेगा अब हम तुरह प्रण पत्ता में बुलावाँ है अच्छा हम वाम कोई दिक्कत है को वेट पर गराइज की अच्छा में कोई दिक्कत है को विद्ध पर कर आएक पेशन नहीं है तो सर बहुत में भी आपसे बहुता हो आप से लगोर श्री जो एर यह बेडिक चला है इसका नहीं है कि अब दीवां दूआ है हमारे लिए हर बच्चा इंपर्टेंट अब लेकिन लिए भागे फिरोगे हैं घरवालों से बात ठाषर करे लिए पश् Ray Cum unpalas एक पर बचल को सबस्द्ります naug अब की आफ सेवन आप प于 कि अबंदाने और नहीं रहें सबने तरह आपका व्याए underground आपका भी आयत, अच्छली क्या है कि सुबह से साम तक फोन बजता कई बार नहीं उठा पाते हैं, तो आवेशित होने की जर्गत नहीं है, हम लोग भी नहीं आवेशित होते हैं, रात रात दो बज़े तक बचता है तो एक नहीं नहीं दो वह जो जो आप बोले मैडम तुम आप बोलियो तुम आप बोले वाजे से मेरे बच्चे को अक्सिजन मिली राज और आप और आपके बच्चे सही सलामत कह जा रहे हैं, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिये और हाँ अगर आप ये वीडियो यूट्यों य पर देख रहे हैं तो हमारी यूट्यूब के चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें और अगर आप फेस्बुक पर देख रहे हैं तो फेस्बुक के पेज़ को लाइक जरूर करें जुड़े रहे हैं देश और तुनिया की ऐसी ही अलग अलग खबरों के लिए न्यूस टैम 24 क सबस्क्राइब